प्रणाम दोस्तों, हम सभी लोग ये सोचते हैं कि पूरे जीवन में मेरा खुद का एक मकान हो, एक घर हो, जहाँ पे हम जाके सुकून से रह सके। वैसे तो हर घर में सुकून मिलता ही है, ऐसे नहीं है, लेकिन हर एक व्यक्ति की वो ख्वाहिश होती है कि मैं अपने बलबूते पे मेरा एक घर बनाऊं, एक स्वीट होम हो मेरा, जहाँ पे मैं अपने फैमिली के साथ अच्छे से समय व्यतीत कर सकूं, या तो फिर मैं जब भी ऑफिस से निकलूं तो मुझे मन करे कि घर जाना है। तो ऐसे हम हमारा घर सजाने के लिए हर तामझाम करते हैं, हर तरीके की मेहनत करते हैं, और जब वो घर बन भी जाता है तो उसमें सबसे पवित्र स्थान हम बनाते हैं, वो है हमारे घर का मंदिर। मंदिर हमारे घर का एक ऐसा स्थान है कि जहाँ पे हम भगवान के साथ जुड़ जाते हैं, एक आध्यात्मिक लगाव रहता है हमारा उस रूम के साथ कहिए या तो फिर वो जगह के साथ कहिए। आपने देखा होगा कि कई लोग अपने घर में बहुत भव्य दिव्य मंदिर भी बनाते हैं, यानी पूरे रूम में एक रूम सिर्फ भगवान जी की ही, इतने अच्छे से उसको सजाते हैं। आजकल तो अलग-अलग फर्नीचर्स भी मिलने लगे हैं, रेडीमेड मंदिर भी मिलने लगे हैं। फिर घर छोटा हो या बड़ा हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस घर में एक पवित्र स्थान यानी मंदिर होना चाहिए। कई महिलाएं ऐसी विवंचना में रहती हैं कि मेरा मंदिर कैसा हो, क्या मैं वो लकड़ी का बनाऊं, संगमरमर का बनाऊं, या तो फिर मैं ग्रेनाइट में से कुछ बना के लूं, या तो फिर डिजाइनर बनाऊं। ऐसी कई सारी चीजें होती हैं और वे महिला अपने जैसे उन्हें चाहिए वैसे अच्छे से अपने पतिदेव से मंदिर बनवा के भी लेते हैं और फिर उसे अच्छे से अलग-अलग भगवान की मूर्तियों से, फोटो से उसे मस्त सजाते हैं और रोज उसकी पूजा करते हैं। एक आपसी लगाव हो जाता है वो मंदिर की तरफ। लेकिन प्रश्न ये होता है कि मंदिर में हम कौन सी मूर्ति रखें, कौन से फोटो रखें, कौन से देवी देवताओं के लिए हम विशिष्ट पूजा करें, या तो फिर कौन से देवी देवता की वहां पे प्रतिमा रखें। ऐसे कई सारे प्रश्न होते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको वही बताने वाली हूँ कि मंदिर में ज्यादा से ज्यादा मैं कहूंगी कि आपकी जो कुल देवी है, कुल देवता है, उसकी प्रतिमा या तो फिर मूर्ति रखिए। इष्ट देवता की मूर्ति आप रख सकते हैं या तो प्रतिमा रख सकते हैं। अब हमारे महाराष्ट्रियन लोगों में तो जैसे ही लड़की शादी करके जाती है अपने ससुराल, तो उसके साथ एक छोटे कान्हा जी और अन्नपूर्णा की मूर्ति दी जाती है। फिर वो सोने की, चांदी की या तो फिर पीतल की, ऐसे अलग-अलग धातुओं में वो दो चीज़ तो हमेशा दी जाती है, ताकि वो लक्ष्मी जो दूसरे घर में जाने वाली है उसके साथ अन्नपूर्णा जी की आशीर्वाद भी उसके साथ रहे और छोटा कान्हा यानी आगे जाके जो भी उसे बच्चे होने वाले हैं या तो उत्पत्ति होने वाली है वो अच्छे से कान्हा जी जैसी हो। ऐसी एक छोटी सी मान्यता लेके ससुराल में लड़कियां जाती हैं। तो ऐसे कई सारे अलग-अलग समाज में ऐसी चीजें होती है कि शादी के बाद लड़की को ये दिया जाता है, शादी से पहले ये सारी चीजें सिखाई जाती है। तो वैसे आप जब अपने घर का मंदिर सजाएंगे तो सबसे पहले यही चीज आप ध्यान रखिएगा कि मंदिर कौन सी तरफ होना चाहिए। काफी लोगों का ये प्रश्न रहता है कि कौन सी दिशा में होना चाहिए। तो मंदिर में जो भी भगवान आप रखेंगे उसकी मुख जो है वो पश्चिम की तरफ होने चाहिए और जो यजमान है, जो पूजा करने के लिए बैठने वाले हैं, उनका मुख पूर्व की तरफ होना चाहिए, यानी आपको डायरेक्शन पता चल जाएगा। दूसरा एक है कि ऐसी जगह मंदिर बनाइए कि जहां पे दिन में एक बार धूप आए, यानी सूर्य प्रकाश आपकी मंदिर की तरफ पड़े। हम दिया बत्ती तो करते ही हैं, अगरबत्ती लगाते हैं, धूप लगाते हैं, लेकिन सूर्य प्रकाश, ये जो हम हमारे आंखों से जो देवता को देख रहे हैं, ऐसा सूर्य प्रकाश अगर आपके मंदिर के ऊपर पड़ता है तो उससे अलग वातावरण निर्माण होता है, अलग एनर्जी निर्माण होती है और जिसका फायदा आपको ही होने वाला है। एक बहन ने बहुत ही सुंदर सा प्रश्न मुझे पूछा था, इसीलिए मैंने आज ये वीडियो बनाया है। उन्होंने पूछा था कि हमारे मंदिर में कौन सी मूर्तियां या तो प्रतिमाएं होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपकी जो कुल देवी है, कुल देवता है, हमारे महाराष्ट्रियन लोगों में तो ताक बोलते हैं उसको, यानी चांदी या सोने के ऊपर आपकी जो भी कुल देवी या कुल देवता है उसकी बहुत सुंदर सी आकृति बनाई जाती है, जिसे महाराष्ट्रियन लोग टाक कहते हैं। वैसे ही अगर आपके कुल देवता या कुल देवी है उसकी प्रतिमा या फोटो आप जरूर रखिए, क्योंकि हमें हमारी कुल देवता की साधना पूजा हमेशा करनी चाहिए। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है कि कुल देवते की साधना कैसे करनी चाहिए, पूजा कैसे करनी चाहिए। तो अगर आपको पता भी नहीं है तो आप कौन सा उपाय करने के बाद आप वो पहचान सकते हैं। तो कुलदेवी और कुल देवता वो हमारे वंश के माँ बाप समान है, यानी हमें उनको भूलना नहीं चाहिए। तो कुलदेवी और कुल देवता की प्रतिमा या फोटो रखिए, कोई इष्ट देवता की फोटो भी रख सकते हैं। और हमारे गणेश जी, गणेश जी तो सबसे पहले उनका स्थान है, तो गणेश जी की प्रतिमा रख सकते हैं। कुछ लोग ऐसा कहेंगे कि मैं कालिका माता की मूर्ति रख सकता हूँ या उनकी पूजा कर सकता हूँ क्या, या तो फिर काल भैरव जी की प्रतिमा रख सकता हूँ क्या। तो अगर आपके घर में आप उसको अच्छे से संभाल सकते हैं, यानी कुछ उग्र देवता ऐसी होती हैं जिनके नीति नियम अलग होते हैं। अगर आप संसारिक हैं तो आप अगर वो नीति और नियम से अगर सारी पूजा पाठ विधि करना चाहते हैं और कर सकते हैं तो ही फिर उग्र देवता की तस्वीरें आप अपने घर में लगाएं, क्योंकि हर देवता के मान सम्मान करना, उन्हें जो चीजें चाहिए, कैसी चाहिए, वो सारे नियम का आचरण करना, ये हमारे साधक का परम कर्तव्य है। अगर वो हम अच्छे से कर सकते हैं तो आप जरूर ऐसी प्रतिमाएं आप लगाइए अपने घर में, तो फिर कोई परेशानी नहीं है। लेकिन कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि जो उग्र देवता है उनके अगर हम नियम को फॉलो नहीं करते हैं या तो फिर वैसे आचरण में नहीं लाते हैं, तो शायद हमें ऐसी कुछ संकटों का सामना भी करना पड़ सकता है, क्योंकि भगवान तो सभी के हैं। तो जैसे वो खुश होते हैं वैसे नाराज होने का भी अधिकार है उन्हें, तो कभी-कभी वो चीजें हो जाती है। कुछ लोगों को मैंने देखा है कि वो बेडरूम्स में भगवान की तस्वीरें लगाते हैं, तो मुझे यही कहना है कि बेडरूम्स में कभी आप अपने भगवान की तस्वीरें नहीं लगाइएगा, क्योंकि अगर आप शादीशुदा हैं तो आप वहाँ पे उठते हैं, बैठते हैं, सोते हैं, तो भगवान के सामने ऐसे सोना अच्छा भी नहीं लगता है। भगवान का स्थान है मंदिर में, तो जहाँ पे भी आपने मंदिर बनाया है वहाँ पे अच्छे से फोटो लगाइए या मूर्ति रखिए। दूसरा है कि कौन से भगवान की प्रतिमा रखनी चाहिए, नहीं रखनी चाहिए, वो तो आप पर ही निर्भर करता है। तो ऐसे हम हमारे मंदिर में कई सारी मूर्तियां या प्रतिमा रखते हैं। कभी-कभी ऐसा देखा भी जाता है कि कहीं हम दर्शन के लिए गए हैं या तो फिर चारधाम गए हैं या तो फिर हमारे घर में कोई बुजुर्ग है, वे भी कभी अगर दर्शन के लिए जाते हैं तो वहां से कोई ना कोई भगवान की तस्वीर लेके आएंगे, कुछ छोटी सी मूर्ति लेके आएंगे, या तो फिर घर में दो तीन बहुएं हैं तो सबके छोटे-छोटे कान्हा जी होते हैं, तो ऐसे कई सारे फोटोज या मूर्तियां एक ही मंदिर में काफी देखने को मिलती है। फिर उसमें होता ही है कि पूजा, अगर कोई बंदा पूजा कर भी रहा है तो इतने सारे भगवान हो जाते हैं कि वो पूजा करने वाला भी कभी-कभी ऐसे कहते हैं कि इतने सारे भगवान की पूजा रोज करनी पड़ती है। और आप सभी को पता है कि आज कहीं ना कहीं हम सब लोग इतना बिजी हो गए हैं कि रोज पूजा कर पाना या तो फिर जो भी व्यक्ति पूजा कर रही है उसे इतना सारा तामझाम करना संभव नहीं होता है। इसीलिए अगर हम हमारा मंदिर जो है, घर में जो भी मंदिर है, उसमें भगवान की मूर्तियां भी जितनी चाहिए उतनी ही, और बहुत छोटी-छोटी चीजें अगर हम रखते हैं तो वो पर्याप्त है। बहुत बड़ा कुछ मंदिर बना के उसमें हर तरह के भगवान के फोटो या मूर्तियां रखेंगे तो उसकी पूजा भी ठीक से नहीं हो पाएगी, क्योंकि कई घरों में ऐसा देखा जाता है कि दो-दो तीन-तीन घंटे पूजाएं चलती रहती हैं। अब जिन घरों में व्यक्ति है पूजा करने के लिए तो फिर किसी व्यक्ति के पास समय है तो उनके लिए वो ठीक है, लेकिन अगर कोई सिटी में रह रहा है, जैसे बॉम्बे में, अगर आप मुंबई में देखेंगे तो मुंबई में तो इतने लोग एक-एक मिनट पे चलते हैं वहां पे लोग, तो ऐसी जगह पे अगर इतने सारे भगवान की मूर्तियां होंगी तो इंसान क्या सोचेगा कि चलो आज नहीं कल ही करूंगा मैं पूजा। तो ये सब चीजें अगर आपको त्यागनी है, ये सब चीजें नहीं करनी है, तो घर में काफी लिमिटेड, यानी आपके जो इष्ट देवता है, कुल देवता है, गणेश जी है, लल्ला जी है, तो इतने ही थोड़े भगवान की ही प्रतिमा या मूर्ति रखिए, ताकि आपको भी वो आसान हो जाएगा पूजा करना, आचरण करना। तो ऐसे अगर आपके घर में बहुत सारी एक ही भगवान की कई सारी मूर्तियां हैं, कई सारी प्रतिमाएं हैं, तो कोई एक ही रखिए। सारे तीन तीन कान्हा जी, चार चार कान्हा जी, तीन चार अन्नपूर्णा की छोटी छोटी मूर्तियां या तो फिर प्रतिमाएं, अगर ऐसे बहुत सारे भगवान इकट्ठा हो गए हैं तो आप उसे थोड़ा सा अच्छे से गिन चुन के अपने घर में रखिए। और एक प्रश्न पड़ सकता है कि जो बाकी की हम मूर्तियां निकालने वाले हैं या प्रतिमा निकालने वाले हैं, तो फिर उनका क्या करें? तो उन्हें अच्छे से पके हुए चावल और उसके ऊपर थोड़ा सा दही डालिए, क्योंकि हम भगवान जी को अगर हम कहीं विसर्जन भी करने वाले हैं तो जब हम लाते हैं तो कुछ मिठाई तो रखते ही हैं। वैसे अगर हम उनको विसर्जन करने वाले हैं तो उस समय उनके साथ एक भोग भी देना पड़ता है, यानी वे शांत हो जाए। तो ये सब चीज़ें करने से पहले आप भगवान जी को बोलिए कि ये ये चीज़ मैं कर रहा हूँ, इतनी सारी मूर्तियाँ हो गई हैं और उसमें से मैं एक ही रखने वाला हूँ या रखने वाली हूँ, बाकी के सारे हम विसर्जन कर रहे हैं, तो आप नाराज़ नहीं होना, हम पे कृपा बनाए रखना। और ये जो दही और चावल का भोग है ये मैं आपके साथ इसको विसर्जन कर रही हूँ। बस इतना छोटा सा उपाय करना है और अपने घर को और अपने मंदिर को बहुत सिस्टमेटिक रखना है और अच्छे से उसकी पूजा विधि होनी चाहिए। तो मुझे लगता है मैंने आपको जो दीदी ने मुझे प्रश्न पूछा था कि कौन सी मूर्तियाँ होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, इसके ऊपर मैंने जितना मुझे पता है वैसे मैंने आपको उत्तर दिया है। आशा करती हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने घर में भी देख लीजिए कि कौन से कौन से भगवान जी है, उनको कैसे करना है, कैसे रखना है। और मंदिर जैसे मैंने कहा कि विशेषतः सूर्य प्रकाश आना चाहिए, अगर हम ऐसी कोई अरेंजमेंट कर सकते हैं तो बहुत ही बेहतर होगा। इसके रिजल्ट्स आप खुद मुझे बताइएगा फिर, ठीक है। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। राधे राधे।